हेलो दोस्तों, welcome to my smart study group. तो आज हम जो है डिस्कस करने वाले हैं ग्राम समाज एवं विकास का पहला लेक्चर। तो आप जो है इस सीरीज से जुड़ जाओ, क्योंकि दस हज़ार प्लस क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये एक इतना बड़ा अमाउंट है कि इसके बाहर मुझे लगता नहीं है कि ग्राम समाज एवं विकास से आपके कोई क्वेश्चंस छूट जाएंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है यूपी lekhpal में ग्राम समाज एवं विकास का कितना बड़ा रोल है। पच्चीस क्वेश्चंस भाई आएंगे टोटल सौ में से, मतलब पच्चीस परसेंट आपका रोल प्ले करेगा, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, सिर्फ इस सीरीज को फॉलो करना है, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं पढ़ने की जरूरत है, ठीक है। यदि आप लोगों ने थ्योरी पढ़ी है या ना पढ़ी है कोई उससे मतलब नहीं, सिर्फ आपको इस सीरीज में पार्ट लेना है, ठीक है। जिसके चलते हम सारे क्वेश्चंस, जितने भी क्वेश्चंस दोस्त बनते हैं सभी क्वेश्चंस आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है, कोई क्वेश्चंस नहीं बचेगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये सीरीज का पहला लेक्चर होगा और इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस होंगे। हम जो है बिल्कुल बेसिक से एडवांस की तरफ हम चलेंगे। जैसे कि क्वेश्चन, जैसा कि आप लोगों को पता है पेपर का पैटर्न भी क्या होता है, शुरू में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं टोटल पच्चीस क्वेश्चन होंगे, है ना। टोटल मान लो कोई भी पेपर है, यदि उसमें सौ क्वेश्चंस होते हैं तो टोटल जो है पचास क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं भाई, वो ईजी होते हैं। फोर्टी क्वेश्चन जो होते हैं वो मॉडरेट होते हैं, और जो बचे कितने टेन क्वेश्चन, जो टेन क्वेश्चन होते हैं वो हार्ड लेवल के होते हैं, ठीक है। तो आपको हार्ड लेवल की तरफ नहीं जाना है, जाना है मगर क्योंकि ग्राम विकास में ज़्यादा से ज़्यादा जो आपके हार्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा। तो सारे क्वेश्चन हम जो है सबसे पहले हम इजी करेंगे, उसके बाद मॉडरेट, फिर उसके बाद हार्ड, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन हम कवर कर लेंगे, ठीक है दोस्त, चाहे आपने पढ़ा हो या ना पढ़ा हो, बस इसमें सीरीज में आपको पार्ट ले जरूर लेना है, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। को पहले क्वेश्चन की तरफ हम जाते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। ग्राम शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम किस वेद में मिलता है? कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आपको सबसे पहले क्या करना है, वीडियो को पॉज कर लेना है या फिर मैं थोड़ा सा जो है टाइम दूंगा आपको कि क्वेश्चन बताने के लिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले किसमें मिलता है? ऋग्वेद में। किसमें मिलता है दोस्त? ऋग्वेद में। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखते हैं, जैसे कि आप लोगों को पता होगा तो जो मंडल हैं इसमें टोटल कितने मंडल होते हैं ये भी हम देख लेते हैं, ठीक है। तो कितने मंडल होते हैं इसमें? टोटल दस मंडल होते हैं, ठीक है दोस्त। और आपके दस अट्ठाईस जो हैं वो सूक्त होते हैं, ठीक है। और दस हजार चार सौ बासठ इसमें रचनाएं हैं, ठीक है दोस्त। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके जीके के लिए भी, ठीक है। तो और क्या और क्या चीज़ है, और हम देखते हैं इसमें जो है गायत्री मंत्र के बारे में भी हम देखा जाता है, जो कि कौन से मंडल में है? तीसरे मंडल में है। गायत्री मंत्र किसमें है? तीसरे मंडल में आपको देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? गायत्री मंत्र, ठीक है।
ठीक है दोस्त, और इसके जो रचयिता हैं गायत्री मंत्र के वो कौन है, आपको पता होना चाहिए, ये है विश्वामित्र जी। ठीक है, विश्वामित्र। तो क्या करना है आपको, सिर्फ क्वेश्चंस जो है देखने हैं, याद अब मैं करवा दूंगा आपको। ठीक है, बस सीरीज को दो तीन बार देख लो आप, कंप्लीट आपको याद हो जाएंगे। ठीक है, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। जैसा कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पंचायत को भंग किया जाता है तो पुनः निर्वाचन कितने समय के अंदर हो जाना चाहिए? आप लोगों को ये चीज़ भी पता होनी चाहिए कि यदि लोकसभा भंग हो जाती है तो उसका इलेक्शन छः माह के अंदर हो जाना चाहिए। ठीक है, कितने महीने के अंदर होना चाहिए? छः माह के अंदर। ऐसा ही same to same process panchayat में भी होता है, ये भी छः माह के अंदर हो जाना चाहिए। ठीक है दोस्त, तो बस यही है। और जैसे कि आपको पता है राज्यसभा, राज्यसभा का जो है वो भंग नहीं हो सकती। ठीक है, तो जैसे कि हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत, किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत पंचायत में महिलाओं को एक बटा तीन या तैंतीस परसेंट आरक्षण आरक्षित किया गया है? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसा कि आपको पता है तिहत्तरवें संविधान संशोधन 1993 के तहत, और इसके तहत जो है पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा भी प्रदान किया गया था। ठीक है दोस्त, इसको जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है ये चीज़ है। और कौन से जो है ये उसमें है, सूची में है, ये ग्यारहवीं अनुसूची में है। ठीक है दोस्त, चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। विकेंद्रीकरण की प्रणाली, विकेंद्रीकरण की प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? तो विकेंद्रीकरण की जो प्रणाली की जो सिफारिश है वो करी थी आपकी बलवंत राय मेहता कमेटी ने। और जैसा कि आप लोगों को पता भी होना चाहिए, बलवंत राय मेहता कमेटी जो है त्रिस्तरीय पंचायत कमेटी थी। ठीक है, त्रिस्तरीय थी ये, और अशोक मेहता जो थी वो दो स्तरीय थी। ठीक है, और त्रिस्तरीय में क्या क्या होता है, ग्राम स्तर पर होती है तुम्हारी ग्राम पंचायत, और प्रखंड स्तर पर होती है पंचायत समिति, और जिला स्तर पर क्या होती है, जिला परिषद। क्या होती है, जिला परिषद। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अब भारत में क्या, भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है, कितना स्थान आरक्षित है और कहाँ पर आरक्षित है? जैसे कि मैंने कितना स्थान है, तैंतीस परसेंट स्थान आरक्षित है, और कहाँ पर है, पंचायती राज संस्थानों में। ये मैंने आप लोगों को अभी बताया था। ठीक है, और हम देख लेते हैं जो पंचायती राज संस्थान है, जो इसके कैबिनेट है, मतलब जो पंचायती राज है उसका जो विभाग है, उसके जो कैबिनेट मंत्री हैं जो कि यूपी में, वो कौन है? करंट का भी मैं क्वेश्चन बता देता हूँ आपको, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भूपेंद्र सिंह चौधरी। कौन है? भूपेंद्र सिंह चौधरी। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पंचायती राज जो विभाग है उसके कैबिनेट मंत्री कौन है यूपी में? भूपेंद्र सिंह चौधरी। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
भारत के पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार या शिल्पकार किसे कहा जाता है? अभी मैंने बताया भी था, बी आर मेहता, ठीक है, बलवंत राय मेहता कमेटी को ही कहा जाता है, ठीक है। तो देख लेते हैं, और और मैं इसमें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आपको दिखा दे, बता देता हूँ। क्या बताता हूँ, जो सबसे पहले जो है, जो बी आर कमेटी ने सबसे पहले क्या हुआ था, नागौर ज़िले में जो है, नागौर ज़िले में, नागौर जो कि राजस्थान में है, ठीक है, राजस्थान में है। उसके बाद जो है किसमें, उसके बाद हुआ था तुम्हारा आंध्र प्रदेश में, क्या हुआ था, लागू हुई थी, ठीक है। तो पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले किसमें लागू हुई थी, राजस्थान में, राजस्थान के नागौर जिले में। उसके बाद हुई थी आंध्र प्रदेश में, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, पंचायती राज किस सूची का विषय है? ये है राज्य सूची का विषय, ठीक है। किस सूची का विषय है? राज्य सूची का विषय। और देख लेते हैं हम राज्य सूची में क्या क्या आते हैं, लोक सेवा, ठीक है, लोक सेवा, कृषि, ठीक है, और वन, पुलिस, ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट मैंने बता, अभी बताई हैं, बस यही है, ठीक है। ये आपको थोड़ी सी याद कर लेनी है क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, ठीक है। और हम देखते हैं किसमें, राज्य सूची में, ठीक है, राज्य सूची में देखते हैं हम। अभी राज्य सूची में देखा, देखा था, और अभी देखते हैं हम संघ सूची में, सॉरी संघ सूची, संघ सूची में क्या आता है, रक्षा, ठीक है, रक्षा आता है, विदेश मामले, विदेश मामले, युद्ध, ठीक है, अणु जो कि एटॉमिक एनर्जी होती है, एटॉमिक एनर्जी जो कि ट्रेन है, रेल है, ठीक है, और जल परिवहन, वायु परिवहन, सभी चीज़ें इसमें आती हैं, ठीक है। और क्योंकि ये संघ सूची है तो संघ सूची में कौन बनाता है कानून, संसद बनाता है। राज्य सूची में कौन बनाता है कानून, राज्य विधानमंडल बनाती है, ठीक है। और क्या चीज़ है, अब बची समवर्ती सूची। समवर्ती सूची में जो कानून कौन बनाता है, समवर्ती सूची में कानून दोनों ही बना सकते हैं। बट क्या होता है कि यदि कोई भी विवाद होता है, यदि कोई भी विवाद होता है तो विवाद में हमेशा संसद ही बड़ा रोल प्ले करेगी। यदि किसमें, राज्य विधानमंडल और संसद में कोई भी विवाद होगा तो राज्य संसद ही बनाएगा कानून, ठीक है। इसमें आता है तुम्हारा राष्ट्रीय जलमार्ग, परिवार नियोजन, ठीक है, परिवार नियोजन, जनसंख्या नियंत्रण, शिक्षा, समाचार पत्र, ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। तो बस यही जो है जो मैंने बताया, बस यही आपको याद करना है। ओके फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, gramsabha का अभिप्राय किससे है। तो मैं कुछ चीज़ आपको बताता हूँ gramsabha के बारे में। यदि आपका, आपकी जो उम्र है वो अट्ठारह प्लस है, ठीक है, और आपका नाम मतदाता सूची में है, ठीक है, आपका नाम किस में है, मतदाता सूची में है, तो आप बिल्कुल gramsabha के सदस्य बनने के योग्य हो, आप gramsabha के सदस्य बन चुके हो, ठीक है। तो इसमें बिल्कुल सेम टू सेम यही चीज़ इसमें लिखी हुई है, ग्राम स्तर के पंचायत क्षेत्र के निर्वाचन नामावली में पंजीकरण लोग को ही क्या कहा जाता है, gramsabha, ठीक है दोस्त।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम देखते हैं अब। राज्य वित्त आयोग किसके बारे में देखते हैं? राज्य वित्त आयोग है, ये क्या है? एक संवैधानिक संस्था है, क्योंकि इसका जो, जो कि इसका जो नाम है वो किसमें, संविधान में दर्ज है दोस्त, ठीक है। तो किस सूची के अंदर, जैसे कि कौन सा आर्टिकल है, तो मैं ये बता देता हूँ आपको किस आर्टिकल में है राज्य वित्त आयोग। ये है आर्टिकल 243 आई, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना है। और फाइनेंस कमीशन भी आपको पता ही है, जो कि वित्त आयोग है, वो जो है आपका 280 आर्टिकल में है, ये आपको याद करना है, ये तो आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्त। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय शासन का जनक कहा जाता है? देखो कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसे कहा जाता है लॉर्ड रिपन को कहा जाता है, मतलब father of, father of local governance, ठीक है, फादर ऑफ लोकल गवर्नेंस किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को ही कहा जाता है दोस्त। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। राज्य, अभी मैंने बताया भी था, बिल्कुल सेम टू सेम वही क्वेश्चन है जिसे मैंने अभी बताया था। राज्य वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? ये आता है अनुच्छेद 243 आई आर्टिकल में आता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितनी भी मैं दस हज़ार प्लस क्वेश्चंस कराने वाला हूँ दोस्त, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज है, ठीक है। और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ जितने भी आपके क्वेश्चन हैं, मतलब इसके बाहर आपको मुझे लगता नहीं कि कोई भी क्वेश्चन जाएगा, ठीक है। सारे क्वेश्चंस आपके इसी सीरीज से आने वाले हैं आपके एग्जाम्स में, ठीक है दोस्त। पंचायती राज में अशोक मेहता समिति ने कितने स्तरीय पंचायतों की सिफारिश की थी? तो अशोक मेहता आपको पता ही है दो स्तरीय थी, और त्रिस्तरीय थी हमारी बलवंत राय मेहता कमेटी। और एक, एक कमेटी और आती है जो कि चार स्तरीय है, ठीक है। चार स्तरीय जो कमेटी थी वो पता है कौन सी है? जी वी के राव कमेटी, ठीक है दोस्त, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। चलो देखते हैं हम नेक्स्ट। पंचायती राज व्यवस्था को सुदृढ़ बनाने के लिए कौन सा संवैधानिक संशोधन किया गया था? ठीक है, अभी मैंने बताया भी था आपको कौन सा किया गया था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो कि 1993 था, वो किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नगर पालिकाओं में महिलाओं के लिए कितनी सीट आरक्षित का आरक्षित हैं, उनका प्रावधान किया गया, total one by third seat है, ठीक है। अभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताया भी था मैंने। और नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान में पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के संबंध में किस वर्ष का प्रावधान किया गया है? बिल्कुल सेम टू सेम अभी मैंने बताया भी है, 1993, ठीक है।
नो नगर पालिका है, ठीक है, 1993। जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन था 1993। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है कि संविधान संशोधन द्वारा नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा क्या प्राप्त किया गया है? ये चौहत्तरवां संविधान संशोधन 1993 में है। और कौन सी अनुसूची में है ये? ये है अनुसूची 12वीं अनुसूची में प्रेजेंट है, ठीक है दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, किस समिति ने चार स्तरीय, अभी मैंने बताया भी था कि इंपॉर्टेंट है, चार स्तरीय पंचायती व्यवस्था का सुझाव दिया था। किसने दिया था? अभी मैंने बताया भी है, याद करो जल्दी। जे वी के राव समिति, ठीक है, 4 स्तरीय थी। कितनी थी? 4 स्तरीय। बलवंत जो थी 3 स्तरीय थी, ठीक है, और जो हमारी अशोक मेहता समिति थी वो थी तुम्हारी 2 स्तरीय, ठीक है दोस्त। और मैं कुछ आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जैसे कि इनका कालानुक्रम जो है वो भी पूछ लेते हैं कभी-कभी। जैसे कि कुछ जो है 5 कमेटी में आपको दिखा देता हूँ, याद करा दिखा देता हूँ, मतलब लिख के दिखा देता हूँ, बस आपको ये देख लेना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद यदि ऑप्शन में आएगा तो आपको याद हो जाएगा, मतलब पता चल जाएगा, आप एलिमिनेट कर सकते हो, क्योंकि कुछ ऑप्शन में ऐसे भी आ जाता है, ठीक है। तो मेहता कमेटी जो कि 1957 में थी, ठीक है, सबसे पहले यही थी और त्रिस्तरीय थी ये। और दूसरी जो थी हमारी अशोक मेहता कमेटी थी, ठीक है, 1979 जो कि द्विस्तरीय थी। और तीसरी थी हमारी जी वी के राव 1985 में थी, जो कि 4 स्तरीय कमेटी थी, ठीक है। और देखते हैं हम कुछ और कमेटी, दो, दो कमेटी और देख लेते हैं बस, ठीक है, बस उसके बाद मत देखना, उसके बाद इंपॉर्टेंट नहीं है वो वाली कमेटी, और इम्पोर्टेंट कमेटी नहीं है। तो ये है दो हमारी। और कौन सी, सिंधवी, जो कि कौन सी थी, कौन से सन में थी, 1986 में आई थी। और एक और थी हमारी पी के थुंगन समिति, ठीक है दोस्त। क्या करना है, यदि आपको जल्दी जल्दी वीडियो देखनी है तो आप टू एक्स की स्पीड पे भी देख सकते हो उसको, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायतों का निर्वाचन कौन करता है? ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताओ भाई कौन करता है? राज्य निर्वाचन आयोग, ओके, स्टेट इलेक्शन कमीशन, जो कि किस आर्टिकल में आता है? 243 के आर्टिकल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान के नागौर जिले में सर्वप्रथम कब पंचायती राज का शुभारंभ किया था? बताओ भाई कब किया था? ये क्या था आपका 2 अक्टूबर 1959 में, ठीक है।
अभी मैंने बताया भी था पहले वो किसमें, कौन से जिले में किया था, राजस्थान के नागौर जिले में किया था ना, वो क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। ग्राम पंचायत अध्यक्ष अथवा सदस्य का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? अट्ठारह वर्ष चाहिए। और अभी मैंने बताया भी था कि सॉरी इक्कीस वर्ष चाहिए, इसमें कितनी चाहिए? इक्कीस वर्ष। और अट्ठारह वर्ष किसमें चाहिए? gramsabha का सदस्य बनने के लिए। क्या बनने के लिए? gramsabha का सदस्य बनने के लिए क्या चाहिए आपको? अट्ठारह प्लस आपकी उम्र होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो पंचायतों का कार्यकाल कितना होता है? ये तो आपको पता होना चाहिए, पाँच वर्ष का होता है प्रथम अधिवेशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सारे हम मतलब इजी से हम बिल्कुल हार्ड की तरफ जाने वाले हैं, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मतलब इस टॉपिक में तो यही है कि छोटे से टॉपिक, मतलब टॉपिक टॉपिक वाइज मैं करा रहा हूँ, फिर उसके बाद बिल्कुल मिक्स क्वेश्चन भी कराऊंगा, ठीक है। तो ये देखते हैं हम, सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया था, ये देख सकते हैं आप, बताओ भाई जल्दी जल्दी बताओ कब शुरू किया गया था। ये किया गया था दो अक्टूबर 1952 में, ठीक है दोस्त। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ये भी आप, आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों को ग्राम पंचायत गठित करने का निर्देश किया गया है? ये आपका डीपीएसपी में जो है प्रेजेंट है, ठीक है। तो किसमें किया गया था? आर्टिकल चालीस के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आर्टिकल ये हमने कर लिया और देखते हैं, हाँ ये क्वेश्चन है, बलवंत राय मेहता समिति का गठन कब किया गया था? अभी मैंने आपको कई सारी कमेटियां बताई थी, जैसे कि बलवंत राय कमेटी, अशोक मेहता, जीवी के राव कमेटी और M L Singhvi committee, P K Thungon समिति, है ना। जैसे कि बताया था बलवंत राय जो है 1957 में त्रिस्तरीय थी, अशोक मेहता कितनी थी 1979 में थी, जीवी के राय जो कितनी थी 1985 में थी। तो बलवंत राय किसमें थी 1957, ठीक है। बस तीन कमेटी की आप डेट याद कर लो, इंपॉर्टेंट है, है ना। तो कितना है 1957, ठीक है दोस्त। ज़्यादा भी नहीं करना, मतलब ये हिसाब से पढ़ना है अपना और सारे क्वेश्चन जिसे कवर हो जाए। किस संविधान संशोधन के तहत अरुणाचल प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों के लिए पंचायत में आरक्षण संबंधित प्रावधान समाप्त कर दिया गया? भाई देखो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पता है आपको, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसमें था? तिहत्तरवें संविधान संशोधन 2000 के तहत, ठीक है। सॉरी तिहत्तरवां मैं बोल गया हूँ, एट्टी थ्री, एट्टी थ्रीवें संविधान संशोधन 2000 के तहत, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ग्यारह, अनुसूची ग्यारह के तहत, ग्यारह के तहत पंचायतों के कार्य क्षेत्र में आने वाले कुल कितने विषय हैं? कितने विषय हैं भाई? उनतीस विषय हैं, ठीक है, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट, panchyatiraj है ग्यारहवीं में और बारहवीं में आपका नगर पालिका है, है ना।
तो योजना आयोग की सिफारिश जी वी के राव समिति का गठन कब किया गया? तो योजना आयोग की सिफारिश पर किया गया था। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और कब कब बनी थी इंपॉर्टेंट कमेटी, बस मैंने तीन चार बार आपको बताई है, तीन ही बताई हैं आपको, बस उनकी डेट याद करनी है, है ना। तो ये आपको बताया भी था मैंने, ये चार स्तरीय कमेटी थी। तो नाइनटीन कितना, नाइनटीन एट्टी फाइव। ओके दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में panchyatiraj दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि आप पंचायत के बारे में ही पढ़ रहे हो। तो कब मनाया जाता है दोस्त? चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस अनुच्छेद के तहत नगर पालिकाओं में आरक्षण संबंधित प्रावधान किए गए हैं? तो ये आर्टिकल है आपका टू फोर्टी थ्री टी, ठीक है। याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बस देख लेना आपको, या तो खैर हो ही गया होगा, इतना तो मुझे भाई उम्मीद है, ठीक है। दो से तीन बार वीडियो को देख लो, अपना आप याद हो जाएगा, यदि याद नहीं हो रहा तो। वैसे तो याद हो जाना चाहिए खैर एक बार में। तो भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई थी? बताओ भी कहाँ की गई थी? ये की गई थी मद्रास, बम्बई, जो कि जो कि मद्रास जो है, जो कि वर्तमान में कहाँ पर है? चेन्नई में, ठीक है। तो दोस्त चैनल को क्या करना है आपको, सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक कर लेना है, और ऐसी ऐसी वीडियो जो है आपको बहुत सारी मिलने वाली है। दस हज़ार क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं दोस्त। तो क्या करना है आपको, playlist में जो है एनरोल कर लेना है आपको, ठीक है, सेव करके रख लेनी है, जिससे कि आपको भाई सारी playlist आपको देख लो। और बस यही कहना है, यही है कि इसके बाहर मतलब पच्चीस क्वेश्चन जो आपके आने वाले हैं ना, सारे क्वेश्चन दोस्त इसी में से मिलेंगे। एक भी क्वेश्चन यदि बाहर चला जाए तो हमारी गारंटी है, ठीक है, चैनल की गारंटी है, कोई भी क्वेश्चन जो है बाहर नहीं मिलेगा। सारी क्वेश्चन जो भी हमने पढ़ाएंगे, जब भी आपका पेपर होगा ना, उसके बाद हम दिखाएंगे आपको कि कौन कौन से क्वेश्चन हमारे चैनल से आए हैं, ठीक है। सारे क्वेश्चन लगभग जो है आपको यहीं से मिलने वाले हैं, ठीक है दोस्त। तो चैनल से जो है जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और चैनल को क्या करना है आपको, लाइक कर लेना है, सब और क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो आने के लिए, ठीक है। तो चलिए दोस्त मिलते हैं जल्दी, और कोई भी आपकी क्वेरी हो आप कमेंट में, कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं।